Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग 10 इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन एंड इंफॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे जो आप सभी स्टूडेंट के लिए जानना जरूरी है। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि IGNOU के रिलेटेड सभी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोग के पास टाइम टू टाइम पहुंच पाए। ना सबसे पहले तो मैं आप लोग को Exam Form के पोर्टल और Exam Centre Change करने का पोर्टल के बारे में अपडेट देना चाहूँगा। जैसा कि आप लोग को पता है कि कल ही मैंने वीडियो के माध्यम से आप लोग को बताया था कि IGNOU ने ये डिसीजन लिया है कि Exam Form के पोर्टल को ओपन किया जाएगा, लेकिन ये ऑफलाइन मोड में आपको Regional Centre पे जाके Exam Form फिलअप करना पड़ेगा और उसको लेकर ऑफिशियल ईमेल दे दिया गया था। और ये आप ही लोग के मेल का नतीजा है कि इसको अभी ऑफिशियली वेबसाइट पे भी अपडेट कर दिया गया है। शिलोंग Regional Centre के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट कर दिया गया है और दिल्ली थ्री Regional Centre के भी ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट कर दिया गया है और ये सभी Regional Centre के लिए एप्लीकेबल होगा। जो मैंने इस चीज़ को लेकर वीडियो अपलोड किया था कि Exam Form का पोर्टल फिर से ओपन होना चाहिए और Exam Centre Change करने का फिर से पोर्टल ओपन होना चाहिए, उस पर कम से कम पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा व्यूज़ था और कम से कम मेरे पास जितना रिकॉर्ड था दो हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट ने मेल किया था, जहाँ पे मैंने मेल करने के लिए बोला था। और ये आप सभी स्टूडेंट के मेल का ही नतीजा है कि IGNOU ने इसको ऑफिशियली वेबसाइट पर भी अपडेट कर दिया है। और अब आप लोग एकदम निश्चिंत हो जाइए कि हाँ, Exam Form फिलअप अगर आपने नहीं किया था किसी भी कारणवश तो आप Exam Form फिलअप कर सकते हो अट्ठाईस फरवरी के बाद। ना बहुत से स्टूडेंट को ये भी डाउट हो रहा था कि 28 फरवरी के बाद अगर हम Exam Form फिलअप ही करेंगे तो फिर हमारा हॉल टिकट कब रिलीज किया जाएगा, क्योंकि चार मार्च से तो एग्जाम ही स्टार्ट है। तो देखो, मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि दिसंबर दो हज़ार बीस का एग्जाम आठ फरवरी से कंडक्ट करवाया गया था, लेकिन उस वक्त भी चार फरवरी तक Exam Form फिलअप किया गया था और जो भी स्टूडेंट ने Exam Form फिलअप किया था उनका विद इन टू डेज के अंदर में हॉल टिकट रिलीज कर दिया गया था। तो ऐसे आप लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और अब क्योंकि ये ऑफिशियली Regional Centre के वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया है तो अब आप लोग को टेंशन की जरूरत नहीं है। बस अट्ठाईस फरवरी के बाद जाना और फी पेमेंट करके उसके बाद से आप लोग अपना Exam Form फिलअप कर सकते हो। साथ ही साथ Exam Centre Change करने के लिए भी लिंक Regional Centre को ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा और वहां से जाके आप लोग अपना Exam Centre Change कर सकते हो। बस उसमें रूल यही है कि आप अपना सेम सिटी में Exam Centre Change नहीं कर सकते। मान लो अगर कोई भी जैसे कोलकाता का है तो कोलकाता में ही चेंज करना चाहे तो नहीं कर सकता, अगर कोलकाता के बाद हुगली में करना चाहे तो कर सकता है, ठीक है। कोलकाता के अलावा अगर अदर सिटी में अगर करना चाहे तो कर सकता है, ठीक है। सेम सिटी में सिर्फ अलाउ नहीं रहेगा, उसके अलावा बाकी अदर जगह पे अगर आप Exam Centre Change करना चाहते हो और आपका वैलिड रीजन है तो वो चेंज हो जाएगा। उसके लिए आपको Regional Centre विजिट करना पड़ेगा अट्ठाईस फरवरी के बाद। तो इसको ऑफिशियल कर दिया गया है, तो इसमें अब आप लोग निश्चिंत हो जाना अगर आपको Exam Centre Change करना है या फिर Exam Form फिलअप करना है तो, ठीक है। ना एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है Date Sheet को लेकर। जैसा कि आप लोग को पता है कि जब Date Sheet रिलीज किया गया था तो उस Date Sheet में ये नहीं बताया गया था कि कौन-कौन सा पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप में होगा, यानी कि एमसीक्यू फॉर्मेट में होगा। ये चीज़ मिसिंग था और मैंने वीडियो के माध्यम से भी आप लोग को बताया था कि ये चीज़ इन्होंने मिसिंग कर दिया, लेकिन बाद में अपडेट कर देंगे। लगता है वीडियो देख लिया उन्होंने और उसको अपडेट कर दिया है, कुछ दिन पहले ही अपडेट कर दिया था। खैर देखते होंगे या नहीं देखते होंगे, लेकिन उन्होंने जो जो गलती बताया गया था Date Sheet में उसको करेक्ट कर दिया है। जैसे कि यहाँ पे देखो अभी जो अपडेटेड Date Sheet है वहाँ पे ये बता दिया गया है कि कौन कौन सा पेपर ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में होगा। जिस तरीके से पहले कंडक्ट करवाया जाता था ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में B S H F one zero one, F S T zero one, B V I one eight one, B N S zero four one, zero four two, C L I S के पेपर और पी सी ओ जीरो वन के पेपर। तो इसको अभी ऐड कर दिया गया Date Sheet में। तो अभी आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि ये सभी पेपर ऑब्जेक्टिव में होगा या नहीं। ये सभी पेपर का लिस्ट दे दिया गया, ये सभी ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में होगा और बाकी अदर पेपर जिस तरीका से होता था उसी तरीका से होगा। और Date Sheet में मैंने एक और गलती बताया था, उन्नीस जो दो पेज के बीच में सेपरेट हो गया था, तो उसको भी अभी ठीक कर दिया उन्होंने। खैर वो लोग वीडियो देखते होंगे या नहीं देखते होंगे ये तो नहीं पता है, लेकिन अभी आप लोग अपडेटेड Date Sheet को डाउनलोड कर सकते हो, उसमें सभी करेक्शन कर दिया गया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम लोग एक ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है Relevel by Unacademy. Relevel एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे सिर्फ एक टेस्ट पास करके आपको आपकी ड्रीम कंपनी में जॉब मिल सकती है। इसके लिए कोई डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, बस आपको Relevel का टेस्ट पास करना होगा। टेस्ट पास करने के लिए sample paper, mock test, syllabus सब कुछ दिया गया है। जैसे आप लोग ये टेस्ट को पास कर लेते हो आपको आपकी ड्रीम कंपनी में जॉब मिल सकती है और इसके लिए आपको कोई भी चार्ज, कोई भी फी नहीं देना पड़ेगा। बिस्लेरी जैसी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी में भी Relevel के थ्रू जॉब ऑफर किए जा रहे हैं, जिसमें technical, non technical, back end, front end, business development, HR analyst के साथ साथ एंड्रॉयड डेवलपमेंट में भी जॉब ऑफर किए जा रहे हैं। साथ ही साथ associate product management, operation management, human resource management में भी 25 लाख पर एनम तक के जॉब ऑफर किए जा रहे हैं। और ये सभी एग्जाम्पल है जिनको Relevel के थ्रू जॉब ऑफर किया गया है। साथ ही साथ Relevel हर महीने अपने टॉप कैंडिडेट को एप्पल के गिफ्ट प्रोवाइड करता है, जिसमें आईफोन, मैकबुक प्रो और I watch शामिल है। तो देर किस बात की, आज ही अपना स्लॉट Relevel पे बुक करें, साइन अप करें, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वेबसाइट पे सभी तरह की डिटेल दी हुई है। ना अब जो Regional Centre की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है रांची Regional Centre की तरफ से, और BSCG स्टूडेंट के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है क्योंकि BSCG का प्रैक्टिकल इससे पहले कंडक्ट नहीं करवाया गया था, ठीक है। तो अभी BSCG के प्रैक्टिकल का ये पहला नोटिफिकेशन है जो Regional Centre की तरफ से रिलीज किया गया है। और शॉकिंग बात यह है कि इस बार जो BSCG का प्रैक्टिकल कंडक्ट करवाया जा रहा है वो ऑफलाइन मोड में ही कंडक्ट करवाया जा रहा है। लास्ट कुछ सेशन से आप लोगों ने देखा होगा कि प्रैक्टिकल जिनका भी बीएससी का प्रैक्टिकल था उनको बस रिटर्न में एग्जाम दे देना पड़ रहा था, ठीक है ना। लेकिन इस बार रांची Regional Centre की तरफ से जो नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है इसमें बताया गया है कि आप लोग को क्लासेस करना होगा 21 फरवरी से 27 फरवरी के बीच में, और उसके बाद से एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। जिस तरीके से पहले होता था, पहले यही होता था कि आप लोग को छह दिन लगातार क्लास करना पड़ता था और सातवां दिन एग्जाम हो जाता था। तो उसी तरीके से इस बार भी कंडक्ट करवाया जाएगा BSCG प्रोग्राम का। बीएससी प्रोग्राम का अभी नहीं पता है, लेकिन BSCG प्रोग्राम का प्रैक्टिकल पेंडिंग बचा हुआ था तो उसका अब नोटिफिकेशन आना स्टार्ट हो गया है। रांची Regional Centre ने सबसे पहला ये नोटिफिकेशन रिलीज किया है BSCG के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो रांची Regional Centre के स्टूडेंट ये लिस्ट को डाउनलोड कर लेंगे। जो जो स्टूडेंट एलिजिबल हैं उनका यहाँ पे नाम दे दिया गया एनरोलमेंट नंबर के साथ, और कहाँ पे आप लोग का क्लासेस कंडक्ट करवाया जाएगा उसका भी नाम दे दिया गया है। दो लिस्ट जारी किया गया है, एक मारवाड़ी बॉयज कॉलेज और एक आ, पीके रॉय मेमोरियल कॉलेज, ठीक है। तो ये दोनों जगह पे ये सब स्टूडेंट का बीएससी जी का प्रैक्टिकल होने वाला है, आई मीन क्लासेस होने वाला है 21 फरवरी से 27 फरवरी के बीच में। तो आप लोग अटेंड कर लेना जो टाइम दिया गया वो। और बाकी अदर Regional Centre की तरफ से भी अब जल्द से जल्द नोटिफिकेशन रिलीज किया जाएगा, क्योंकि एक Regional Centre की तरफ से रिलीज कर दिया गया, इतना समझ में आ गया कि अब आप लोग का जो प्रैक्टिकल है वो जिस तरीके से पुराने पहले होता था उसी तरीका से ही होगा, यानी कि आप लोग को क्लासेस करना होगा, प्रैक्टिकल परफॉर्म करना होगा, छह दिन के बाद सतवां दिन आप लोग का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। तो बाकी अदर Regional Centre की तरफ से जैसे रिलीज किया जाएगा ये इस तरीके से लिस्ट, तो मैं आप लोग को चैनल पे बता दूंगा, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। अभी के लिए रांची Regional Centre के स्टूडेंट इस लिस्ट को डाउनलोड कर लेंगे और तय टाइम पे क्लासेस अटेंड करेंगे 21 फरवरी से 27 फरवरी के बीच में, और टाइमिंग भी यहाँ पे दे दिया गया है। इसके बाद से Jodhpur Regional Centre ने एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन रिलीज किया है और ये बाकी अदर Regional Centre को भी स्टार्ट करना चाहिए। Jodhpur Regional Centre ने बुधवार के दिन एक डाउट सेशन रखा है, हर बुधवार को एक डाउट सेशन रखा जाएगा। गूगल मीट से आप लोग ज्वाइन हो सकते हो, जिसमें आप लोग को जिस भी चीज़ को लेकर डाउट है, चाहे वो I mean admission के लिए हो या फिर असाइनमेंट को लेकर हो या इंटर्नशिप, प्रैक्टिकल, प्रोजेक्ट को लेकर हो, तो आप लोग डाउट पूछ सकते हो। हर वेंसडे के दिन शाम को तीन बजे से साढ़े चार बजे तक आप लोग इस गूगल मीट के माध्यम से ज्वाइन हो सकते हो। इस नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद से Jodhpur Regional Centre की तरफ से ही एम ए पी सी और बी ए पी सी का वाइवा वोसी का शेड्यूल जारी कर दिया गया है, ठीक है। तो इसको आप लोग चेकआउट कर लेना जो भी स्टूडेंट Jodhpur Regional Centre से बिलोंग करते हैं। उसके बाद से कोरापुट Regional Centre और बाकी अदर Regional Centre की तरफ से भी ये लिस्ट जारी किया गया है। इस लिस्ट में अभी अपडेटेड स्टडी सेंटर का नाम दिया गया है। बहुत सारे स्टडी सेंटर को इस बार बंद कर दिया गया है Different Regional Centre में, बहुत सारे स्टडी सेंटर को न्यू ऐड किया गया है, बहुत सारे स्टडी सेंटर में न्यू प्रोग्राम को ऐड किया गया है, ठीक है। तो आप लोग इस लिस्ट में चेक कर सकते हो, आपके भी बहुत सारे स्टडी सेंटर होंगे जिनको बंद कर दिया गया, कहाँ पे शिफ्ट किया गया, सब कुछ इसमें दिया गया। इसके बाद से नोएडा Regional Centre की तरफ से स्टडी मटेरियल रिटर्न का एक लिस्ट जारी किया गया जो आप लोग की स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, ठीक है। तो जो जो स्टूडेंट का स्टडी मटेरियल रिटर्न चला गया है, आई मीन उनका एड्रेस की प्रॉब्लम की वजह से रिटर्न चला गया है Regional Centre के पास में, उनका लिस्ट जारी किया गया है। तो ये लिस्ट में अगर आपका नाम होगा तो आप लोग Regional Centre विजिट करके अपना स्टडी मटेरियल को कलेक्ट कर सकते हो। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके बाद से थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन का जो पोर्टल है वहाँ पे एक लिस्ट अपडेट किया गया, इसके बारे में मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। देखो थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन का रजिस्ट्रेशन अभी भी चल रहा है। जो भी स्टूडेंट ने दिसंबर 2020 में और जून 2021 में अपना डिग्री कंप्लीट किया है वो लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और अपना पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट जिनको दो डिग्री प्रोवाइड किया गया उन्होंने पेमेंट किया नहीं है, ठीक है, तो उसका लिस्ट जारी किया गया है। जैसा कि आप लोग को पता होगा कि कुछ कुछ प्रोग्राम है जहाँ पे एक से ज़्यादा डिग्री प्रोवाइड किया जाता है, जैसे एम कम, एम कम में आपको एम कम का भी डिग्री मिलता है, अगर आप दोनों साल जब कंप्लीट कर लेते हो तो एम कम का डिग्री मिलता है, सिर्फ एक साल कंप्लीट करते हो तो P G D I B O का डिग्री मिलता है, ठीक है। तो आपको दोनों डिग्री के लिए ही पेमेंट करना पड़ता है। तो उसी का लिस्ट जारी किया गया है, जिनको भी एक से ज़्यादा प्रोग्राम के लिए I mean fee payment करना है, उन्होंने एक ही का पेमेंट किया है, तो उसका लिस्ट जारी किया गया है कि जो जो स्टूडेंट ने पेमेंट नहीं किया है वो कर सकते हैं, ठीक है। और जो लोगों ने भी थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन के लिए अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो कर सकते हैं, अभी भी लिंक ओपन है। हालांकि अभी भी डिसाइड नहीं किया गया कि कब I mean convocation conduct करवाया जाएगा, लेकिन लिस्ट को अभी भी ओपन I mean portal को अभी भी ओपन रखा गया है और मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि पंद्रह अप्रैल के बाद ही कंडक्ट करवाया जाएगा। पिछले बार भी पंद्रह अप्रैल को ही कंडक्ट करवाया गया था और अब क्योंकि ग्यारह अप्रैल तक एग्जाम ही कंडक्ट करवाया जा रहा है तो कॉन्वोकेशन हमेशा एग्जाम के बाद ही कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो और पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद से लास्टली में शिमला Regional Centre का एड्रेस अब चेंज हो गया है, तो इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हो। जो भी स्टूडेंट शिमला Regional Centre से बिलोंग करते हैं उनका अब जो एड्रेस है वो चेंज हो गया, वो जो Regional Centre है वो दूसरे जगह पे शिफ्ट कर दिया गया, ठीक है। तो अब आप लोग को किसी भी काम के लिए अगर Regional Centre विजिट करना है तो जो न्यू एड्रेस है IGNOU Regional Centre block number nine S D A complex, यहाँ पे आपको जाना होगा, ठीक है ना। सो यही सब था इस वीडियो में, मैं आप लोग को ये सब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं अवेलेबल हूँ, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आप AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन आप लोग को टाइम टू टाइम मिलता रहे। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.